हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में rpsc द्वारा कंडक्ट करवाए गए Sanskrit education teacher grade second exam 2018 के हिंदी के पेपर में पूछे गए hindi pedagogy के क्वेश्चंस official answer key के साथ सॉल्व किए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, वह विधि जिसका प्रयोग चारों भाषाई कौशलों के विकास हेतु किया जाता है, द्विभाषी विधि, सूत्र विधि, दूरस्थ विधि, अनुकरण विधि। फोर्थ ऑप्शन अनुकरण विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, समवाय प्रणाली में शिक्षण होता है, सभी विषयों का समेकित ज्ञान कराना, गद्य व पद्य शिक्षण के साथ व्याकरण ज्ञान कराना या शिक्षण कराना, उत्तम लेखकों की रचनाएं पढ़कर व्याकरण ज्ञान कराना, व्याकरण का अलग से सैद्धांतिक ज्ञान कराना। सेकंड ऑप्शन, समवाय प्रणाली में बिना व्याकरणिक नियमों का ज्ञान कराए गद्य व पद्य शिक्षण के साथ व्याकरण शिक्षण कराया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्बर्टीय विधि का एक दोष नहीं है, यह शिक्षक को अधिक स्वतंत्रता नहीं देती, रसानुभूति वाले पाठों के शिक्षण हेतु अधिक उपयुक्त नहीं, यह शिक्षण के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है, इसमें अधिगम की अपेक्षा शिक्षण पर अधिक बल दिया जाता है। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण विधियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ध्वन्यात्मक विधि वर्णमाला सिखाने से संबंधित है, व्याख्यान विधि में विभिन्न प्रयोगों व दृष्टांतों का उपयोग किया जा सकता है, शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन विधि में छात्र प्रश्न का उत्तर स्वयं बनाता है, भाषा शिक्षण यंत्र विधि में सीतावाद्य आदि यंत्रों का प्रयोग किया जा सकता है। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ना सिखाने के लिए साहचर्य प्रणाली का निर्माण किसने किया? साहचर्य प्रणाली की निर्माण करता है मारिया मोंटेसरी। ये क्वेश्चन कई बार रीट पेपर्स में भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकाई किसी समस्या या योजना से संबंध जोड़ने वाली क्रियाओं की समग्रता या एकता को प्रकट करती है। इकाई विधि का यह कथन है, यह कथन दिया था थॉमस एम रिस्क ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि हम चाहते हैं कि विद्यार्थियों का भाषा पर पूरा पूरा अधिकार हो तो उन्हें ऐसे लेखकों की रचनाएं पढ़ने को दी जाएं जिनका भाषा पर अच्छा अधिकार हो। यह कथन किस शिक्षण विधि के संदर्भ में कहा गया है? सूत्र विधि, प्रयोग विधि, भाषा संसर्ग विधि, पाठ्यपुस्तक विधि। थर्ड ऑप्शन भाषा संसर्ग विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विभाषी पद्धति का क्षेत्र नहीं है, सम्मेलन व गोष्ठियां, अनुवाद शिक्षण, प्राथमिक कक्षाएं, विदेशी भाषा शिक्षण। थर्ड ऑप्शन प्राथमिक कक्षाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोलना मनुष्य को पूर्णता तक पहुंचाता है लेकिन लिखना आदमी को परम शुद्ध बनाता है। लेखन कौशल के संबंध में यह कथन है, यह कथन बेकन का है। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डिलीट कर दिया गया था। नेक्स्ट, ये भी डिलीट कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म अध्यापन नियंत्रित अभ्यास का सूत्र है जिसमें एक विशिष्ट अध्यापन व्यवहार को नियंत्रित दशाओं में सीखना संभव है। यह किसका कथन है? यह कथन एलन एवं ईव का है। Second option.
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूक्ष्म शिक्षण चक्र की अवधि है fourth option 36 minutes. Next question, इकाई योजना का पद नहीं है, प्रस्तावना प्रश्न लिखना, संपूर्ण इकाई को उप विभागों में बांटना, उप विभागों के उद्देश्य निर्धारित करना, शिक्षक शिक्षार्थी क्रियाएं निश्चित करना। फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रुत लेखन विधि का उद्देश्य नहीं है, लेखन गति का विकास, वाचन गति का विकास, एकाग्रचित्तता का विकास, शुद्ध व स्पष्ट लेखन का विकास। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, फलालेन बोर्ड का प्रयोग होता है, फलालेन बोर्ड का प्रयोग चित्र प्रदर्शन हेतु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुकरण वाचन के भेद हैं, अनुकरण वाचन के दो भेद हैं, सस्वर अनुकरण वाचन, मौन अनुकरण वाचन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन पर प्रभावी रूप से बल दिया गया। सेकंड ऑप्शन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य नहीं है, मूल्यांकन को नियमित एवं समग्र बनाना, मूल्यांकन में रटने की बजाय समझने पर बल देना, मूल्यांकन में शिक्षक की भूमिका कम करना, मूल्यांकन में निदान व उपचार को प्रोत्साहित करना। थर्ड ऑप्शन। लास्ट क्वेश्चन, चित्र विस्तारक यंत्र किस प्रकार की सहायक सामग्री है? चित्र विस्तारक यंत्र यांत्रिक दृश्य सामग्री है। थर्ड ऑप्शन। सो फ्रेंड्स, ये थे hindi pedagogy के क्वेश्चंस जो कि हमने official answer key के साथ सॉल्व किए। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी कोई भी राय हो तो प्लीज़ कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.